हाय फ्रेंड्स, मैं हूं अंजन महांती और आप देख रहे हैं medical solver YouTube channel. Friends, आज का इस टॉपिक पर हम बात करेंगे। हमारा एक सब्सक्राइबर है जिसका नाम है रवि कुमार, आप नीचे उसका कमेंट देख सकते हैं। उन्होंने मुझे कमेंट किया था कि सर एक वीडियो बनाइए और उस वीडियो में आप बताइए कि vellore में cmc hospital का urology department के बारे में। सो फ्रेंड्स, आज का इस टॉपिक पर हम बात करेंगे कि vellore में cmc hospital का urology department के बारे में, यानी कि vellore में cmc hospital का urology department में आप कैसे डॉक्टर को दिखा पाएंगे, urology department का सिस्टम क्या क्या है और प्रोसेस क्या क्या है, सब कुछ डिटेल्स में आज का इस टॉपिक पर हम फुल्ली एक्सप्लेन करेंगे। इसलिए आज का इस टॉपिक को आप एंड तक पूरा देखिएगा। शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी के पास एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल कॉल पे क्लिक करें, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को मेडिकल रिलेटेड हर तरह का हेल्पफुल कंटेंट मिलता रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का इस टॉपिक को शुरू कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप vellore में cmc hospital में urology department में दिखाना चाहते हैं, चाहे वो urology department हो या अलग सा कोई डिपार्टमेंट हो, सब डिपार्टमेंट का डॉक्टर दिखाने का जो प्रोसेस है एक ही है, ठीक है। यानी कि सेम प्रोसेस में आप लोगों को डॉक्टर को दिखाना है। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना चाहिए कि आप लोगों को डॉक्टर का एक ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ले लेना चाहिए। आप डॉक्टर का ऑनलाइन अपॉइंटमेंट किसी साइबर कैफ में जाके ले सकते हैं या तो फिर आप अपना खुद का मोबाइल से ट्राई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको नहीं पता है कि मोबाइल के द्वारा आप डॉक्टर का ऑनलाइन अपॉइंटमेंट यानी कि cmc Vellore hospital का डॉक्टर का ऑनलाइन अपॉइंटमेंट कैसे लिया जाता है, तो आई बटन पर आपको एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में मैंने बताया कि vellore में cmc hospital का डॉक्टर का ऑनलाइन आप अपॉइंटमेंट कैसे ले सकते हैं, वो भी आप अपना मोबाइल के द्वारा, ठीक है। सब कुछ डिटेल्स में फुल्ली एक्सप्लेन किया। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों को क्या करना चाहिए कि डॉक्टर का ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ले लेना चाहिए और ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लेने के बाद आपको डॉक्टर का जो ऑनलाइन अपॉइंटमेंट है उस अपॉइंटमेंट को आप लोगों को प्रिंट आउट निकलना चाहिए, ठीक है। आप किसी भी साइबर कैफ में जाके प्रिंट आउट निकल निकल सकते हैं, या तो फिर आप अगर अपना मोबाइल पे ट्राई करना चाहते हैं तो किसी साइबर कैफ में जाके मोबाइल के द्वारा आप उस प्रिंट आउट को निकल सकते हैं। उस प्रिंट आउट को निकलने के बाद उस जो पेपर है उस पेपर में, यानी कि जो अपॉइंटमेंट पेपर है उस पेपर में आपका सब कुछ डिटेल्स में रह जाता है। आपका डिटेल्स, डॉक्टर का डिटेल्स, डॉक्टर का डिटेल्स यानी किस डॉक्टर को आप दिखाना चाहते हैं, डॉक्टर का नेम, कौन सा डिपार्टमेंट है, यानी कि आप किस डिपार्टमेंट में दिखाना चाहते हैं, यानी कि urology department में दिखाना चाहते हैं तो वहाँ पर लिखा आ जाएगा। वहाँ पर वार्ड मेंशन रह जाएगा, यानी कि कौन सा वार्ड में आप दिखाना चाहते हैं, जनरल वार्ड में या प्राइवेट वार्ड में। उसके बाद कौन सा बिल्डिंग पे आप लोगों को जाना है वहाँ पर मेंशन रह जाएगा। सो कुछ इस तरह का आप लोगों को डॉक्टर का ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ले लेना चाहिए और डॉक्टर का सबसे पहले ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लेना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना चाहिए कि जिस डेट दिया गया है और जिस टाइम दिया गया है उसी सेम डेट पे और उसी सेम टाइम पे अपॉइंटमेंट पेपर को लेके आप लोगों को vellore में cmc hospital में जाना है। जिस बिल्डिंग मेंशन किया गया है उसी सेम बिल्डिंग पे आप लोगों को जाना है और बिल्डिंग पे जाने के बाद वहाँ पर लाइन में खड़ा होना है। लाइन में खड़ा होने के बाद आप लोगों का जब लाइन आएगा तो वहाँ पर अपॉइंटमेंट पेपर चेक होगा।
उसके बाद आप लोगों का हाथ में स्टिकर लगा जाएगा और आप लोग अंदर जा सकते हो। और अंदर जाने के बाद फिर से आप लोगों को लाइन में खड़ा होना है, यानी कि फिर से अगर आप नया है तो न्यू टाइम है तो आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाना है। अगर आप सेकंड टाइम जा रहे हैं, ठीक है, अगर आपका पहले बार आप लोगों का रजिस्ट्रेशन हो गया है, अगर आप सेकंड टाइम जा रहे हैं तो आप लोगों का रजिस्ट्रेशन करने का कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन रजिस्ट्रेशन लाइन में जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर आप लोगों का जो डॉक्टर दिखाने का रूम नंबर और सीरियल नंबर वहाँ से ही लेना पड़ता है। सो अगर आप न्यू टाइम है तो आप लोगों को सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करवाना चाहिए। रजिस्ट्रेशन करने के लिए दोनों लाइन होता है, एक प्राइवेट वार्ड होता है और एक जनरल वार्ड होता है। आप अपना मनमर्जी हिसाब से वार्ड को चूज कीजिए, जिस तरह का आपने अपॉइंटमेंट ले चुका है उसी वार्ड पे आप लोग चूज कीजिए और उस लाइन पे आप लोग खड़ा हो जाइए। उसके बाद लाइन में खड़ा होने के बाद जब आपका लाइन आएगा तो उसके बाद आप लोगों का पेपर चेक होगा, अपॉइंटमेंट पेपर चेक होगा, उसके बाद आप लोगों का रजिस्ट्रेशन होगा और रजिस्ट्रेशन होने के बाद आप लोगों का फाइल बन जाएगा। लेकिन vellore में cmc hospital का एक सिस्टम है कि फाइल आपका हाथ में नहीं आएगा, फाइल वहाँ पर जमा रह जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह का सिस्टम है। और वहाँ पर अपॉइंटमेंट पेपर में आपका सब कुछ मेंशन किया जाएगा, रजिस्ट्रेशन जहाँ पर होगा, आप कहाँ पर आप लोगों को जाना है, यानी कि सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है कि कार्ड बना लेना है। कार्ड बनाने के लिए कहाँ पर जाना है उस अपॉइंटमेंट पेपर में मेंशन किया जाएगा। उसके बाद डॉक्टर दिखाने के लिए कौन सा रूम पे जाना है वहाँ पर मेंशन किया जाएगा। उसके बाद आपका सीरियल नंबर यानी कि डॉक्टर दिखाने का सीरियल नंबर मेंशन किया जाएगा। सो उसके बाद सबसे पहले आप लोगों को क्या करना चाहिए कि अगर आप न्यू टाइम है तो आप लोगों को क्या करना चाहिए कि आप लोगों को सबसे पहले हॉस्पिटल कार्ड को बना लेना चाहिए। हॉस्पिटल कार्ड को बनाना बहुत ही ज़रूरी है, आप उस कार्ड को बना लीजिए। उस कार्ड को बनाने के लिए आप लोगों को कैश काउंटर में जाना है, ठीक है। कैश काउंटर में जाके आप लोगों को फिर से लाइन में खड़ा होना है और लाइन में खड़ा होने के बाद जब आपका लाइन आएगा तो वहाँ पर आपका अपॉइंटमेंट पेपर चेक होगा और वहाँ पर आपको कार्ड बना देगा, ठीक है। आपका नाम से कार्ड बना देगा, आपका उस कार्ड में आपका आईडी नंबर रहेगा और आपका स्कैनर कोड रहेगा। सो कार्ड जब जब आप फर्स्ट टाइम बनाएंगे यानी कि पेशेंट का अगर सिर्फ कार्ड बनाएंगे तो आपका फ्री को फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाता है कार्ड। और कार्ड बनाने के बाद आप लोगों को क्या करना चाहिए कि उस अपॉइंटमेंट पेपर को लेके जहां पर डॉक्टर का रूम मेंशन किया गया है और सीरियल नंबर मेंशन किया गया है वहां पर आप लोगों को जाना है। और वहां पर जाने के बाद उसी रूम का सामने ठीक आप लोगों को वेट करना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद जब आपका नेम अनाउंसमेंट होगा तब आप डॉक्टर दिखा पाएंगे, तब आप डॉक्टर को दिखाने के लिए जा पाएंगे। सो, सबसे पहले आप लोगों को क्या करना चाहिए कि डॉक्टर दिखाने से पहले आप लोगों को जब घर से आप जा रहे हैं सो घर से जाने से पहले आप अभी तक जिस तरह का डॉक्टर को दिखाए यानी कि urology Department में अगर आप अभी तक जितना सारा डॉक्टर को दिखाया है और जितना सारा रिपोर्ट्स अभी तक कर चुका है उन सारा ब्लड रिपोर्ट यानी कि जितना सारा अलग अलग सा जो एक्सरे रिपोर्ट या अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट होता है उन सारा रिपोर्ट और जो प्रेस्क्रिप्शन है उन सारा प्रेस्क्रिप्शन को लेके आप लोगों को जाना है और डॉक्टर को सब कुछ दिखाना है, सब कुछ डिटेल्स में दिखाना है कि कौन सा कौन सा डॉक्टर को अभी तक आपने दिखाया है, कौन सा कौन सा डॉक्टर को डॉक्टर के पास आपने ब्लड रिपोर्ट किया है, एक्सरे रिपोर्ट किया है, ईसीजी किया है या तो फिर आप किसी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट किया है, कुछ इस तरह का दिखाना है। सो डॉक्टर सब कुछ देखता है और डॉक्टर को दिखाने के बाद डॉक्टर आपका केस हिस्ट्री लेगा, केस हिस्ट्री यानी आपका फुल्ली केस हिस्ट्री लेगा, यानी कि आपका सबसे पहले आपका कभी तक ऑपरेशन हो चुका है या नहीं, अभी तक आपने कौन सा कौन सा मेडिसिन ले रहे हैं, सब कुछ डिटेल्स में डॉक्टर पूछता है। उसके बाद आपका अगर मान लीजिए यूरोलॉजी डिपार्टमेंट में आपका यूरिन का प्रॉब्लम है, यानी कि काफ़ी दिन से यूरिन का प्रॉब्लम है, आप भूख रहे हैं, यूरिनरी ब्लैडर का कुछ प्रॉब्लम हो गया है, बार बार यूरिन जाना पड़ता है, ठीक है, और यूरिन का यूरिन में इन्फेक्शन हो चुका है, सो डॉक्टर देखने के बाद डॉक्टर कुछ इस तरह का आपको टेस्ट करने के लिए बोलेगा। टेस्ट यानी यूरिन टेस्ट होगा और यूरिन का कल्चर होगा, कुछ इस तरह का टेस्ट होता है। और अगर मान लीजिए आप लोगों का यूरोलॉजी डिपार्टमेंट में अगर कोई पेशेंट का अगर प्रोस्टेट का प्रॉब्लम होता है, यानी कि प्रोस्टेट काफ़ी दिन से प्रोस्टेट हो गया है, प्रोस्टेट पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है और प्रोस्टेट कैंसर भी हो चुका है, सो उसकी वजह से क्या करना चाहिए कि आप लोगों को डॉक्टर को सब कुछ बताना चाहिए। उसके बाद डॉक्टर टेस्ट दे देता है। सबसे पहले डॉक्टर टेस्ट करता है। टेस्ट यानी आप लोगों का यूरिन को तो टेस्ट करना पड़ता है, उसके बाद प्रोस्टेट का एक ब्लड टेस्ट आता है, जिस टेस्ट का नेम है पीएसए। पीएसए का जो फुल फॉर्म आता है प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन। इसकी वजह से प्रोस्टेट का जो अगर प्रोस्टेट में कुछ इन्फेक्शन हो चुका है, प्रोस्टेट कैंसर हो चुका है, सो कुछ इस तरह का पता चल जाता है। और अल्ट्रासाउंड दे देगा, ठीक है, अल्ट्रासाउंड करने के लिए बोलेगा, कुछ इस तरह का आप लोगों को टेस्ट करने के लिए बोलेगा। और टेस्ट का जो रिपोर्ट डॉक्टर कर देगा, डॉक्टर ऑनलाइन पे डॉक्टर ऑनलाइन पे ऑर्डर कर देगा, ठीक है। आप लोगों का ऑर्डर जो है ऑनलाइन हाथ में नहीं आएगा, डॉक्टर ऑनलाइन पे ऑर्डर दे देगा। उसके बाद क्या करना चाहिए कि जो स्लिप दिया गया है उस स्लिप को लेके, यानी कि जो टेस्ट का स्लिप है, यानी कि जिस पेमेंट को आप लोगों को पे करना चाहिए उस पेमेंट को स्लिप को लेके आप लोगों को कैश काउंटर में जाना है। और कैश काउंटर में जाने के बाद आप लोगों को क्या करना है कि उस पेमेंट को कर देना है। और पेमेंट कर देने के बाद आप लोगों का स्लिप निकल आएगा, यानी कि जिस तरह का टेस्ट होगा उस तरह स्लिप को निकल आएगा। और स्लिप निकलने के बाद वहाँ पर मेंशन किया जाएगा कि कौन सा बिल्डिंग पर वहाँ पर जाना है और उस बिल्डिंग पे आप लोगों को जाना है और टेस्ट कर लेना है। जिस जिस टाइम दिया गया है, जिस जिस डेट दिया गया है, उसी डेट पे आके और उसी टाइम पे आके आप लोगों को टेस्ट कर लेना है। यानी कि जिस तरह का टेस्ट है, अगर ब्लड टेस्ट रिपोर्ट हो, अल्ट्रासाउंड हो, यूरिन हो, जिस तरह का टेस्ट रिपोर्ट है उन सारा टेस्ट रिपोर्ट का आपको कर लेना चाहिए। उसके बाद क्या करना चाहिए कि डॉक्टर जब टेस्ट रिपोर्ट दे देता है, उसके बाद डॉक्टर क्या करता है कि आप लोगों को सेकेंड टाइम दिखाने के लिए डॉक्टर अपॉइंटमेंट डेट ऑटोमेटिकली दे देता है। आप लोगों को अपॉइंटमेंट लेने का जरूरत नहीं है, लेकिन कभी कभी अपॉइंटमेंट लेना भी पड़ता है। अगर डॉक्टर अपॉइंटमेंट नहीं देता है तो आप लोगों को अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है। अपॉइंटमेंट एक केबिन होता है, वहाँ पर जाके आप लोगों को अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, लेकिन मोस्टली डॉक्टर अपॉइंटमेंट डेट दे देता है। और उसके बाद रिपोर्ट्स कर लेने के बाद आप लोगों को क्या करना चाहिए कि उन सारा रिपोर्ट्स को लेकर डॉक्टर को फिर से दिखाना है। यानी कि फिर से आप लोगों को क्या करना चाहिए कि जिस तरह का अपॉइंटमेंट डेट दे चुका है उसी डेट पे आना है और उसी टाइम पे आना है। उसी सेम प्रोसेस में आप लोगों को लाइन पे खड़ा होना है, वहाँ पर हाथ में स्टिकर लगा जाएगा, आपका अपॉइंटमेंट पेपर चेक होगा, उसके बाद अंदर जाना है, अंदर जाने के बाद रजिस्ट्रेशन लाइन में खड़ा होना है। उसके बाद आप लोगों का क्या करना चाहिए कि आप लोगों का डॉक्टर दिखाने का सीरियल नंबर लेना है और डॉक्टर दिखाने का जो रूम नंबर लेना है, उसके बाद आप डॉक्टर को दिखा पाएंगे। और फ्रेंड्स vellore में cmc hospital एक सिस्टम है कि जितना सारा आप रिपोर्ट करेंगे उन सारा रिपोर्ट आपका हाथ में नहीं आएगा, यानी कि सारा रिपोर्ट आपका ऑनलाइन पे रह जाएगा। यानी कि जिस डॉक्टर जिस टेबल पे बैठेगा उस डॉक्टर आपका जो कार्ड दिया गया है, हॉस्पिटल कार्ड दिया गया है, उस हॉस्पिटल कार्ड को स्कैन करने के बाद आपका जो रिपोर्ट है उन सारा रिपोर्ट डॉक्टर देख पाएगा, लेकिन आप नहीं देख पाओगे। लेकिन अगर आप उस रिपोर्ट को देखना चाहते हैं, खुद से रिपोर्ट को देखना चाहते हैं, तो जब आपका डॉक्टर दिखाने का काम खत्म हो जाएगा तो तब आप लोगों को क्या करना चाहिए कि एक मेल करना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है कि आप अपना मोबाइल पे रिपोर्ट्स को कैसे cmc vellore hospital का रिपोर्ट्स को कैसे आप देख सकते हैं, तो आई बटन पर और एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में मैंने बताया कि vellore cmc hospital का रिपोर्ट्स को आप अपना मोबाइल पे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स vellore में cmc hospital का एक सिस्टम है कि अगर मान लीजिए अगर आपको पेशेंट का बहुत ज़्यादा हालत बिगड़ गया है, यानी कि यूरोलॉजी डिपार्टमेंट के बारे में अगर पेशेंट का बहुत ज़्यादा सिस्टम बिगड़ गया है, यानी कि यूरिनरी ब्लैडर का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ गया है, यूरिन का बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन बढ़ चुका है, अगर प्रोस्टेट का इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, प्रोस्टेट कैंसर हो चुका है, अगर आपको पेशेंट को एडमिट करना है तो एडमिट करने के लिए वहाँ पर जो चार्ज लगता है, जनरल वार्ड में जो चार्ज लगता है पर डे का हज़ार रुपये के आसपास चार्ज लगता है जनरल वार्ड में। और प्राइवेट डिपार्टमेंट में अगर आप भर्ती करना चाहते हैं तो वहाँ पर चार हज़ार से पाँच हज़ार तक आसपास खर्चा हो जाता है प्राइवेट डिपार्टमेंट में। सो vellore में cmc hospital का कुछ इस तरह का सिस्टम है। सो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा कि vellore में cmc hospital का urology Department के बारे में, यानी कि vellore में cmc hospital का urology Department में आप कैसे डॉक्टर को दिखा पाएंगे, वहाँ का सिस्टम क्या क्या है और प्रोसेस क्या क्या है। उम्मीद है कि आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगर इसके बारे में फिर भी आपको कोई कन्फ्यूजन होता है तो आप इसी वीडियो का कमेंट बॉक्स में जाके आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई देने में। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ बेल आइकॉन को ऑल प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को मेडिकल रिलेटेड हर तरह का हेल्पफुल कंटेंट मिलता रहेगा। और फ्रेंड्स आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का आईडी है at the rate medical solver, और हो सके यहाँ पर आपके साथ बातें भी हो सकता है, सो इसलिए इंस्टाग्राम पर आप जरूर फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज का इस टॉपिक को यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए thank you so much and thanks for watching.